श्रीदेव्यथर्वशीर्षम ओम सवे वै देवा देवी मुपत्स्थुः काशी त्वं महादेवीति एक ओम सभी देवता देवी के समीप गए और नम्रता से पूछने लगे, हे महादेवी तुम कौन हो? एक साब्रवीत अहम ब्रह्मस्वरूपिणी मत्तः प्रकृति पुरुषात्मक जगत शून्यम चाशून्यम च दो। उसने कहा, मैं ब्रह्मस्वरूप हूँ, मुझसे प्रकृति पुरुषात्मक सद्रूप और असद्रूप जगत उत्पन्न हुआ है। दो अहमानंदानानंदो अहम विज्ञान विज्ञाने अहम ब्रह्मा ब्रह्मणि वेदित्वे अहम पंचभूतान्यपंचभूतानि अहम खिल जगत तीन एक एव सर्वत्र वर्तते तस्मादुच्यते एका एकैव विश्वरूपिणी तस्मादुच्यते नैका अत एवोच्यते अज्ञेयानंतालक्ष्याजका नकेति तेईस जिसका स्वरूप ब्रह्मादिक नहीं जानते, इसलिए जिसे अज्ञेया कहते हैं, जिसका अंत नहीं मिलता, इसलिए जिसे अनंता कहते हैं, जिसका लक्ष्य दीख नहीं पड़ता, इसलिए जिसे अलक्ष्या कहते हैं, जिसका जन्म समझ में नहीं आता, इसलिए जिसे अजा कहते हैं, जो अकेली सर्वत्र है, इसलिए जिसे एका कहते हैं, जो अकेली ही विश्वरूप में सजी हुई है, इसलिए जिसे नैका कहते हैं, वो इसीलिए ही अज्ञेया, अनंता, अलक्ष्या, अजा, एका और नैका कहाती हैं। तेईस मंत्राना मातृका देवी शब्दाना ज्ञानरूपिणी ज्ञानाना चिन्मयातीता शून्याना शून्य साक्षिणी यस्याः परतर नास्ति सैषा दुर्गा प्रकीर्तिता। चौबीस सब मंत्रों में मातृका मूलाक्षर रूप से रहने वाली, शब्दों में ज्ञान अर्थ रूप से रहने वाली, ज्ञानों में चिन्मयातीता, शून्यों में शून्य साक्षिणी तथा जिनसे और कुछ भी श्रेष्ठ नहीं है, वे दुर्गा के नाम से प्रसिद्ध है। चौबीस तान दुर्गा दुर्गमा देवी दुराचार विघातिनी नमामि भवभीतोहं संसारार्णवतारिणीम। पच्चीस उन दुर्विज्ञेय दुराचारनाशक और संसार सागर से तारने वाली दुर्गा देवी को संसार से डरा हुआ मैं नमस्कार करता हूँ। पच्चीस इदमथवशीर्ष योधिते स पंचाथवशीर्षजपफलमाप्नोति इदमथवशीर्षमज्ञात्वा योचा स्थापयति शतलक्ष प्रजप्तापि सोर्चा सिद्धि न विन्दति शतमष्टोत्तर चास्य पुरुश्चर्याविधिः स्मृतः दशवार पठेद् यस्तु सद्यः पापैः प्रमुच्यते महादुर्गानी तरती महादेव्याः प्रसादतः। छब्बीस इस अथर्वशीर्ष का जो अध्ययन करता है उसे पांचों अथर्वशीर्षों के जप का फल प्राप्त होता है। इस अथर्वशीर्ष को न जानकर जो प्रतिमा स्थापन करता है वो सैकड़ों लाख जप करके भी अर्चा सिद्धि नहीं प्राप्त करता। अष्टोत्तर शत एक सौ आठ जप इत्यादि इसकी पुरुषचरण विधि है। जो इसका दस बार पाठ करता है वो उसी क्षण पापों से मुक्त हो जाता है।
और महादेवी के प्रसाद से बड़े दुस्तर संकटों को पार कर जाता है। छब्बीस सायं धियानो दिवसकृत पाप नाशयति, प्रातधियानो रात्रिकृत पाप नाशयति, सायं प्रातः प्रयुञ्जानो अपापो भवति। निशीथे तुरीय संध्याया जप्त्वा वाक् सिद्धिर्भवति, नूतना प्रतिमाया जप्त्वा देवता सान्निध्यं भवति, प्राणप्रतिष्ठाया जप्त्वा प्राणाना प्रतिष्ठा भवति। भौमाश्विन्या महादेवी सन्निधौ जप्त्वा महामृत्युं तरति, स महामृत्युं तरति य एवं वेद इत्युपनिषत् इति श्रीदेव्यथर्वशीर्षम् संपूर्णम। इसका सायंकाल में अध्ययन करने वाला दिन में किए हुए पापों का नाश करता है। प्रातःकाल अध्ययन करने वाला रात्रि में किए हुए पापों का नाश करता है। दोनों समय अध्ययन करने वाला निष्पाप होता है। मध्यरात्रि में तुरीय संध्या, जो कि मध्यरात्रि में होती है, के समय जप करने से वाक् सिद्धि प्राप्त होती है। नयी प्रतिमा पर जप करने से देवतासान्निध्य प्राप्त होता है। प्राणप्रतिष्ठा के समय जप करने से प्राणों की प्रतिष्ठा होती है। भौमाश्विनी योग में महादेवी की सन्निधि में जप करने से महामृत्यु से तर जाता है। जो इस प्रकार जानता है वो महामृत्यु से तर जाता है। इस प्रकार यह अविद्या नाशिनी ब्रह्मविद्या है।